नवस्कार स्वागत है आप सभी का आरो यारो मौक टेस्ट में आज ये जो है पचीसवा टेस्ट है जिसमें हम लोग समीच्छा अधिकारी के पाठिकरम के अनरूप सामान एध्यन और सामान हिंदी के कुल 30 प्रसनों को पूरी ब्याख्या के साथ हल करेंगे यहाँ पर मैं आपको ये भी सुचित कर देना चाहता हूँ कि इस टेस्ट के बाद जो है अगला टेस्ट आने में कुछ समय लगेगा क्योंकि अभी तक जो material हम लोग के बास उपलब्द था जो है उसको यूज कर लिया गया है और नया material जो है लॉक्डाउन की कुछ समस्याएं हैं आफिस वगयरा नहीं खुल पा रहा है तो उसकी वज़े से अभी तयार हो रहा है लेकिन वो जो है उसको आप लोग के सामने लाने लायक बनाने में अभी कुछ समय लगेगा तो लगवग एक हपते का समय इसमें लग सकता है जैसे ही मटीरियल तयार हो जाएगा तुरंत हम लोग इस्टेसरीज को फिर से स्टार्ट करेंगे समीक्षा दिकारी की तयारी में सामान हिंदी का सबसे बड़ा रोल है क्योंकि सामान हिंदी के 60 प्रसनाते हैं जो 60 नंबर के होते हैं और अगर इसमें आप 55 प्लस का टार्गेट लेके चलते हैं तो निश्चित रूप से आप सामान हिंदी के दम पर प्रारंबिक परिच्छा को क्वालिफाई कर सकते हैं अगर 55 प्लस का target लेके चलते हैं और 50 प्लस भी आप लाते हैं तो आपके लिए जो है अच्छा score होगा और इसी को ध्यान में रखते हुए हमने पूरी हिंदी को जो है e-book के form में PDF में compile किया है जो आप लोग के लिए उपलब्ध है तो अगर आप चाहें तो इसको आप के साथ लिखा गया है जितने भी सुरोत प्रामाडिक सुरोत मानक पुस्त के consult करने चाहिए थी सभी से जो है संदर्व गुरहन करके इसको तयार किया गया है और यहां पर सबसे बड़ी चीज जो है कि असुद्धियां क्योंकि बिबिन पुस्तकों में असुद्धियां होत पीडियां का लिंक यहां पर दिया हुआ है जिस पर जाकर आप बुक्तान करके इसको प्राप्त कर सकते हैं अगर आपको कोई query हो इसके बारे में जानना हो तो इस नंबर पर आप जो है call करके बात कर सकते हैं या जो है आरो हिंदी पीडियां लिकर भेज देंगे तो उधर से आपको सब कुछ जानकारी दे दी जाएगी यह PDF दिखती कैसी है इसका एक sample देखने के लिए जो है आप इस वीडियो के description box में एक link दिया हुआ PDF का उस पर जो है click करकर इसको देख सकते हैं साथ ही आगर आप समीच्छा दिकारी की हमारी वर्तमान क्रैस कोर से जुड़ना चाते हैं तो सबसे बहतर तरीका है कि आप समीच्छा दिकारी में कम समय में बिलकुल targeted और selected material के माध्यम से आरो यारो में अच्छे से अच्छा score कर सकते हैं इसमें कुल 11 full test है current affairs के 9 test हैं इस तरह से कुल 20 test हैं जिसको आप online भी देंगे साथ में उसकी पूरी PDF आपको दी जा साथ में जिस topics related वो question है उसकी संपूर्ण व्याख्या भी उसमें दी है तो उसका भी जो है demo test का PDF इस वीडियो के description box में और pin comment में दिया है आप वहां से इसको download करके पढ़ सकते हैं अगर आप इसको join करना चाहते हैं तो join आरो लिखकर इस number पर भेज दीजिए चलिए सुरू अपयो करते हैं आज का हम test का कारिकरम पहला प्रस्ण क्या है अभियुक्त तो अभियुक्त सब्द निमलीखित में से किस वाक्यांस के लिए प्रियुक्त होने वाला सब्द है जिस पर मुकदमा चल आ हो उसको अभियुक्त कहा जाता है अपराद करने का आरोप जिस पर इनों ही जो वाक्यांस हैं, इसके लिए अभ्यूक्त सब्द जो है, सही बैठता है, तो D option यहां पर correct होगा, अगला प्रसंद देखेंगे, सुमेलन करना है, वाक्यांस के लिए एक सब्द दिये हैं, सुची दो में, खाने का इच्छुक, खाने का इच्छुक जो होता है, उस ही है, इसी तरह से मरने की इच्छा को क्या कहते हैं, मुमुर्शा कहते हैं, और मरने का जो इच्छुक व्यक्ति होता है, उसको मुमुर्श कहते हैं, तो इस तरह से यह सभी आमने सामने सुमेलित हैं, और पहला जो option, यह option इसका सही होगा, अगला प्रसंद देखते हैं, थ पर क्या है यह परणाम वाचक तो हाई है यहां पर अनिस्चित परीमाडवाचक विशेशन का यह जी मात्रा या नापतावल का मात्रा की ऐकाई इस परणा रूप से दी गई हो टन, लीटर, मीटर, किलोग्राम यह सभी निश्चित परिमार वाचक होगे अनिश्चित परिमार वाचक में थोड़ा बहुत ज्यादा अधिक कुछ यह सब आ जाएगा निश्चित संख्या वाचक में एक दो पहला दूगना आएगा और अनिश्चित संख्या वाचक में काम ज्यादा थोड़े बहुत ये सब ही आ जाएगा अगला प्रसंद देखते हैं निमलिकित में से किस विकल्प में क्रम वाचक विशेशन है तो क्रम वाचक मतलब जो किसी भी वस्तू संख्या इत्यारी का एक क्रम बता रहा हो तो यहाँ पर क्रम आपको किस में दिख रहा है पहला दूसरा बी ओप्सन यहाँ पर करेक्ट होगा यह जो है क्रम वाचक विशेशन के उधारण है गड़ना वाचक के क्या उधारण होते हैं वाचक में पहला दूसरा तीसरा चौथा पाचवा आवरत्ति वाचक में उसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है यहाँ एक गुना है दो गुना है तीन गुना है तो यह आवरत्ति वाचक विशेशन हो जाएगा और समूवाचक है जब किसी एक समूव को जो है हम किसी एक सब्द से विशेस्ता बताते हैं उसकी जैसे दोनों पाँचों सभी ये सभी क्या है समूवाचक विशेष्वन के उदारण है अगला परस्थन पदोनती सब्द का विप्रतारथक सब्द इन में से कौँ सा है पदोनती मतलब पद की लगातार उन्दनी होना यानि निचले पद से उच पद पर जाना तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा पदावनत यानि उपर वाले पद से नीचे आ जाना C option या पर correct होगा अगला प्रस्ण साहचरे का विलोम क्या होगा साहचर का अर्थ क्या होता है साथ साथ रहना तो कोई चीज साथ साथ है उसको साचरे कहते हैं और उसका उल्टा क्या हो जाएगा प्रथक करण यानि अलग-अलग हो जाना अगला प्रस्ण देखेंगे निमलिखित में से किस विकल्प में सभी गंगा जी के परियावाची सब्द हैं तो गंगा के बहुत सारे परियावाची होते हैं बार बार एक्जाम में पूछे जाते हैं तरी पतगा, विवुध नदी, पूने तीता ये सबी क्या है गंगा के परियावाची है भीस्मसू सुर्धनी विभुधा ये भी गंगा के परियावाची है देवनदी मंदाकिनी भागी रती ये भी गंगा के परियावाची है तो ये सबी जो है गंगा नदी के परियावाची सब्द है गंगा नदी के अन्य यानि समानार्थी या परियावाची सब्द इन में से कौन सा है तो आपके सामने आपसान है सुर्भी, तलवार, धर्ती और बिजली पयाश्वनी का जो है सामान अर्थ क्या होता है पयाश्वनी मतलब होता है गाय या गव तो गाय का जो है इसमें अन्य समानार्थी सब्द तलवार के परियावाची असी चंद्रहास करवाल क्रपाल खळग। अगला प्रस्ण निम्लिखित में से सुध्वर्तनी वाले सब्दों का चैन कीजिए। केवल एक वाद दो की जो है वर्तनीश में से सुद्ध है बाकी की यह सुद्ध है तो उनको कैसे सुद्ध होगी यह हम देखते हैं सूर्प नखा के स्थान पे क्या होना चाहिए सूर्प रखा होना चाहिए वालमी की इस तरह से नहीं लिखा जाएगा वालमी की इस तरह से लिखा जाएगा हिंग की जगे सही सब्द क्या होता है हिंग होता है हिंदू की जगे हिंदू हितेचुक की जगे हितेचु जो है सही होता है यहाँ पर का का जो प्रियोग होता है वो अनुछित प्रियोग होता है इस्वास्थ की जगे स्वास्थिय लिखा जाता सब्द और समीथी की जगे समीथी सब्द जो है सही होता है अगला प्रसंद देखेंगे लिंग प्रत्याई की दिरिष्टी से किस सब्द की वर्तनी असुद्ध है कोमलांगी ठीक लिखा है, क्रसांगी भी लिंग के साब से यानि इस्त्री लिंग में सही लिखा है और प्रेसी भी इस्त्री लिंग में सही लिखा है, लेकिन ये दिगंबरी गलत है इसकी जगे क्या होना चाहिए था दिगंबरा होना चाहिए था दिगंबरा जो है इस त्रीलिंग सब्द होता है दिगंबर का अगला प्रस्न निमलिखित में से तत्सम सब्द का हमको चैन करना तत्सम सब्द यानि संस्कृत के वे सब्द जो हिंदी में उसी रूप में प्रि खेत का जो है क्या होता है छेत्र होता है ने का स्ने होता है कंधा का तत्सम इसकंध होता है अगला प्रस्ण निमलिखित में से तदभौ सब्द का चैन कीजिए इसमें से तदभौ सब्द कौन सा है तो वाडी कैसा सब्द है तत्सम है मूली भी तत्सम है प्रिय भी तत्सम है ब्याह सब्द जो है ये तदभौ सब्द है वाडी का तदभौ क्या होगा बैन होगा मूल का मोल होगा प्रीय का पीय होगा और ब्याह सब्द जो है तदभौ सब्द है जिसका तदभौ सब्द है जिसका तदभौ क्या होता है विवा होता है अगला प्रसंद देखते हैं आद तो जलिया वाला बागत्याकांट जब तक हम को येर नहीं पता होगा तब तक हम जो है इसका सही क्रम नहीं लगा पाएंगे। जलिया वाला बागत्याकांट कब हुआ था उननिस सो उननिस में गांधी इर्विन समझोता कब हुआ था ये नाइन्टीन थर्टीवन में हुआ था साइमन कमीशन भारत कब आया था उननिस सो अटाइस में आया था और भारती कम्मुनिस्ट पार्टी ये उननिस सो बीस में ब होगा क्योंकि आपके सामने मैंने year लिख दिया है उसके हिसाब से आप इसको arrange कर सकते हैं तो जलिया वाला बागत्या कांड 1919 गांधीर भी समझे था 1931 साइमन कमीशन 1928 और भारती कमिनिश्ट पार्टी की स्थापना 1920 अब भारती कमिनिश्ट पार्टी की स्थापना का जो इत खरजी, रोजा, फिटिग्राप, मुहम्मद अली, मुहम्मद सफी, ये सभी वहाँ पर तासकन में एक सम्मेलन किया था इन लोगों ने तो उसी में भारती कमिनिश्ट पार्टी की अपचारिक सुरवात या इस्थापना हो गई थी उसके बार 1921 से 1955 इस्वी के बीच भारत में अनेक स्थानों पर आपचारिक सामयवादी गुटों की स्थापना होती रही और अंतिम रूप से 1 दिसंबर 1925 को गोशना तथा 27 दिसंबर 1925 को कानपूर में सत्य भक्त के नित्यत में अखिल भारती सामयवादी दल का गठन हुआ था अब यहाँ पर एक चीज समझने वाली है कि भारती कम्मिनिष्ट पार्टी ये 1920 में बनी थी तासकन्द में और 1925 में 27 दिसंबर 1925 को अखिल भारती सामयवादी दल का गठन किया गया था जिसको हम आल इंडिया कम्मिनिष्ट पार्टी कहेंगे तो दोनों में अंतर है इसी इस प्री मतलब ये प्रस्ण ही जिस पर हम डिसकर्स कर रहे हैं गठन से संबंधित प्रस्ण जो है इस प्री 2005 में पूछा जा चुका है और इसका उत्तर जो है इस एक्जाम में जो है UPSC द्वारा जो है 1920 ही दिया गया था अब यहाँ पर कई सारी जो है गठनाय बताई तो साइमन कमीशन के बारे में सबसे पहले बात करते हैं तो भारत सरकार अधनियम जो 1919 का था इसने ब्रिटिस भारत के प्रांतों को संचालित करने के लिए दूई सासन ब्योस्था की सुरुवात की थी इस अधनियम में प्राविधान था कि सासन योजना की प्रगत की जाएंगे इगलेंड की सरकार रूडिवादी सरकार थी जो कि भारतियों के नियंत्रण देने के पच्च में नहीं थी यानि वो चाती थी कि ज्यादा से ज्यादा नियंत्रण ब्रिटिस के हाथ में भारतियों के हाथ में जो है संसदी वेवस्था या नियंत्रण ना जाए तो मार्च 1927 में सरकार ने निधारित तिथी से पहले क्योंकि 1929 के हिसाब से जो है 1929 में आयोग बनना चाहिए था लेकिन इसने क्या किया 1927 में जो है सरकार ने निधारी तिथी से पहले वैधानिक आयोग की नियुक्ति की निर्णे की घोशना की और आयोग को बार में 1929 में इस्थापित किया जाना था लेकिन इसने 1927 में ही इसको घोशित कर दिया और यही आयोग था साइमन कमीशन अब इसकी सिफारी से क्या थी तो इसकी सिफारी से हम संचेप में जानते इसने कहा संगी समिधान होना चाहिए प्रांतिय कानून को प्रांतों को कानून सहित पूर स्वायत्ता मिलनी चाहिए विभिन समुदायों की रच्छा के लिए राजबाल को आंतरिक सुरच्छा और प भारत सरकार का हाई कोट पूर नियंतरण होना चाहिए तो कांग्रेश द्वारा दिसंबर 1927 में मदरास में आजित अपने वारसिक सत्र में साइमन कमीशन के बहिसकार का निनने लिया जब पता चला कि साइमन कमीशन बन गया है भारत आने वाला है तो कांग्रेश ने जो है अद्रास अधिवेशन जो की 1927 में हुआ था इसमें प्रस्ताव पास किया कि पूरे देश में इस कमीशन का बहिसकार किया जाएगा इसी के करम में 3 फरवरी 1928 को जब साइमन कमीशन भारत आया तब कांगरेशन उसे काले जंजे डिखाए और कोलकाता में सुभास चन बोस ने इसका नेत्रत किया 30 अक्टूबर 1928 को लाहौर में प्रदर्शन हुआ तो लाहौर में साइमन कमीशन के बिरोधी जलूस का नित्रत किया गया लाला लाजपत राय के द्वारा और लाला लाजपत राय जो है इसमें घायल हो गया उसके बाद 17 नॉम्बर 1928 को उनका निधन हो गया फिर उनकी जो मौत का बदला लेने के लिए ही भगत सिंग सुकदेव राजगुरू ने सांडर्स की हत्या की थी इसके बाद चलते हैं अगला घटना करम क्या हुआ सविनय वग्या अंदोलन गांदी जी ने छिवड़ दिया 1930 में मार्च में और वहाँ पर जो है डांडी मा गांदी और भारत के ततकालीन वायसराय लाड एर्विन के मद्द जो है ये समझोता हुआ था इस समझोते के पच्चात गांदी जी जो है दुत्ती गोल में सम्मेलन जो की सितंबर दिसंबर 1931 में संपन हुआ था इसमें भाग लेने के लिए सहमत हुए अगला प्रसन इसकारा इस्थापित होम रूल लीक से सम्मंदित निमलिकित कतनों पर विचार कीजिए इसकी स्थापना सितंबर 1916 में मद्रास में की गई थी पहला कतन सही है या गलत बिल्कुल सही है इसके प्रथम सचिव जो है जाज अरुंडेल थे ये भी कतन बिल्कुल सही है तो दो लोकतन्त सुचकांक में भारत को 51 यानि 51 प्लेस के प्राप्त हुई है लोकतन्त की स्थिती के आकलन है तो ब्रिटेन की The Economist Intelligence Unit द्वरा ये रिपोर्ट जारी की जाती है जिसमें 167 डेसों वा छेतरों के लिए लोकतन्त सुचकांक आकलिट किये गये है इसमें भारत को 51 इस् दूसरी का कब हुआ है एे हमदाबाद और मुंबई के बीच जो है दूसरी तेज़स ट्रेन चली थी तो लखनाओ दिल्ली के बीच सेमी हाइस्पीड ट्रेन का सफल संचालन के 50 दूसरी टेजस रेल-गाड़ी एहमदाबाद और मुंबई के बीच 17 जनवरी 2020 से चलाई सीचाई परियोजना है जो थोड़ा बीवादों में चल लही है आन्द प्रेश की यह एक प्रस्तावित प्रियोजना है जिसके अंतरगत 136 गाओं 2 से 11 चोटे कस्मों वा 7 मंडलों का आन्द प्रेश में बिले किया जाएगा जिससे वे पूर्वी गोदावरी जिले का हिस्सा बन जाएंगे यह प्रियोजना गोरावरी नदी पर प्रस्त ब्लुझान कीजिए चार कथन है इस में से कौन सा कथन असत्य है यह हमको देखना है भार्ती संग के नये राज की स्विकृती राष्टपती देता है तो यही कथन गलत है प्रस्ति भारती संग में जो नया राज की सकती संसद के पास है ये भी ठीक है और विसेश रूप से राजसभा के बाद पास है मंत्री मंडल सामोहिक रूप से लोगसभा के प्रती उत्तरदाई होता ये भी कतनेहा पर सही है अब इसको थोड़ा डिटेल में हम जानते हैं भारती समिधान के अनुछेद दो के अनुस भारत के भाग एक में यानि भारत एवम उसके राजशेतर में दिये हैं अनुछेद एक में क्या दिया है संग का नाम और उसका राजशेतर दिया है अनुछेद दो नए राजियों का प्रिवेस या इस्थापना के बारे में बताता है अनुछेद तीन नए राजियों का न निर्माण और वर्तमान राजियों के छेतरों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन के बारे में वतलाता है अनुछेत चार पहली अनसूची और चौथी अनसूची के संसोधन तथा अनपूरक अनसांगिक और परिमाडिक विसरों को उपबंद करने के लिए अनुछेत दो अन वर्स होता है अन में से कोई नहीं तो राज सभा जो है एक अनिस्चित कालीन सदन है इसका कोई भी जो है समय सीमा नहीं तै की गई है कि ये कब तक जो है चलेगी हाँ इसके कारिकाल सदस्यों का होता है जो छे वर्स का होता है इसलिए इसमें जो है डी आप सनिया पर करेक् बिल्किस के सदस्यों का छे वर्स होता है प्रतेग दो वर्स पर राजसभा के एक तिहाई सदस्य सेवा निवरित होते रहते हैं राजसभा में सदस्यों की अरिक्तम संख्या जो है वो 250 निदारीत है, इनमें से 238 सदस्य इनका चुनाव भारत के विभिन राज के विधान मंडलों के निर्वाची सदस्यों द्वारा किया जाता है 12 सदस्यों का मनोयनियन होता है भारत के राष्टपती द्वारा इनका मनोयनियन किया जाता है जो अपने अपने छेतरों में उत्कृष्टता हासिल किये हुए होते हैं, राजसभा के जो सदस्र राज बिधान सभाओं से निर्वाचिछ होते हैं, वे उस समंधित राज के अरिवासी नहीं भी हो सकते हैं, पहले ये बादता थी परंतु वर्तमान में से समाप्त कर दिया इसका क्या मतलब है कि मान लीजिए कोई नेता है जो दिल्ली का निवासी है या हरियाना का निवासी है, लेकिन वो चुनाओ राजसभा का कहां से लड़ता है, वो गुजरात से लड़ता है, तो पहले ये बादता थी कि वो चुनाओ नहीं लड़ सकता है, जहां का वो नीमों के अंसार कोई भी जो है किसी भी राज का निवासी हो लेकिन दूसरे राज से वो राजसभा के लिए चुना जा सकता है अगला प्रस्न सूची एक में जो है कुछ संस्थान दिये हुए हैं जो कि सोच संस्थान है और सूची दो में उनकी जगे दी हुई है कि कहां पर वो स्थापित हैं तो इनका हमको सुमेलन करना है केंदरी ये चावल सोच संस्थान ये कहां पर है कटक में है केंदरी ये आलू सोच संस्थान ये सिमला में है भारती गन्ना सोच संस्थान लकनव में है और केंदरी ये तंबाखु सोच संस्थान जो है ये राज मुंदरी म यहां पर C option पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा इसमें थोड़ा सा confusion होती है क्योंकि भारती गन्ना सोच संस्थान और भारती इंडियन सुगर रिसर्च इंस्ट्यूट क्योंकि इसको हम क्या कहेंगे इंडियन सुगर केन रिसर्च इंस्ट्यूट और आप से पूछा जाए इं और समबदरेसे अंसंधान सनस्थान यह कहा पर है बेरकपूर में यह पश्चुम मंगाल में भारतीबागवानी अंसंधान सनस्थान बैंगलॉर में है केंदरी सीतोष्ण वागवानी संस्थान ये स्रीनगर में है केंदरी सुस्क वागवानी संस्थान ये बीकानेगर में है राश्टी उट अंसंधान संस्थान बीकानेर में है भारती सबजी अंसंधान संस्थान ये वारणसी उत्तरपदेश में है इसके बाद केंदरी आलू अंसंधान संस्थान ये सिमला में है, केंदरी ये कंद फसले अंसंधान संस्थान त्रिवेंद्रम में है, केंदरी ये रोपन फसले अंसंधान संस्थान कासरगोड में है, केंदरी क्रसी अंसंधान संस्थान पोर्ट बलेयर में है, भारती ये मसाल अगला प्रस्थम, प्रत्थम, निर्मित धान्य है इसमें से जो पहला निर्मित धान्य हो कौन सा है ट्रिटिकेल है ले राइटी है यह कैसे बना था तो गेहु और राइटी के सयोज़न से बनाया गया अन्न है तो tritical is a hybrid of wheat जिसमें से triticum से trity ले लिया गया और rye का क्या नाम होता है सिकेल होता है तो यहां से kale ले लिया गया इस तरह से यह बन गया tritical अगला प्रस्न जल कितने केल्विन पर जमता है यह तो हमको सभी को पता है कि 0 degree centigrade पर जम जाता है लेकिन उसका केल्विन में किता मान होगा तो केल्विन में उसका मान होगा 273 केल्विन तो जल का जमना 0 degree centigrade पर होता है फॉरेन हाइट में इसको हम 32 कह सकते हैं और केल्विन में 273 कह सकते हैं इसी तरह से क्वथनांक या boiling point जो है 100 degree centigrade होता है फॉरेन हाइट में इसको हम 212 कहेंगे और केल्विन में इसको 373 कहेंगे कमरे का जो सामान गाताप मान मान जाता हूँ 17the degree centigrade मान जाता है फॉरेन हाइट में इसको 80 6 कहेंगे और 300 कैल्विन कहेंगे मानो सरीर का जो सामान गाताप होता है यह 37 degree temperature मान जाता है कही było 66.6 कहीं लिखा रहता है तो यह 98.6 हो गया फॉरेन हाइट में और कैल्विन में 310 कैल्विन हो गया अगला प्रस्न विटामिन वा उसके आविस्कारक से सम्मंदित निमली खित में से किसका मिलान सही नहीं है विटामिन A की खोज मैकुलन के द्वारा की गई थी विटामिन B भी मैकुलन के द्वारा खो जा गया था विटामिन C होल कट के द्वारा खोला गया था और विटामिन D जो है फंक के द्वारा नहीं खोजा गया था विटामिन D की खोज किस ने थी थी? हॉपकिन्स ने की थी और फंक कौन है? फंक या फुंक लिखा रहता कहीं कहीं पर तो ये जो है विटामिन के खोज करता है अगला प्रसन देखेंगे निमलिखित में से गलत कथन की पहचान कीजिए इसमें से गलत कथन कौन सा है सबसे पहला इस्टोर्ड प्रोग्राम कम्प्यूटर जो है एडसाइक था बिल्कुत सही है ये अबाकस का विसकार चीन में हुआ था जिसको ये माना जाता है कि ये कम्प्यूटर का जो है सबसे प्राचीन रूप है इसी की प्रेणा से कम्प्यूटर जन लिया था सिधार्त जो है भारत में निर्मित पहला भारती कम्प्यूटर है जिसको सुरेशी टेकनोलजी से यानि भारत में ही बनाया गया था ये भी गथं ठीक है माइक्रो कम्पियूटर सुपर कम्पियूटर से जादा सक्तिसाली होते हैं ये ये बिलकुल गलत है ये सुपर कम्पियूटर जो है सबसे जादा सक्तिसाली होते हैं www यानि World Wide Web के आविस्कार है कौन से हैं सबसे easy प्रस्थ नहीं है आज की संखला में तो www यानि World Wide Web का जो है आविस्कार किस ने किया था टिम बर्नस ली ने किया था अगला प्रस्थ इन में से direct tax या प्रत्यच कर कौन सा है तो आयकर या संपत्ती कर विक्री कर या टटकर उतपाद कर या सीमा सुलक या इन में से कोई नहीं तो इन में से direct tax या प्रत्यच कर है आयकर और संपत्ती कर यानि income tax and wealth tax प्रत्यच कर कौन कौन से होते हैं उपहार कर सं अपर्तिकर आयकर यह से प्रतेच होते हैं अपरतेच होते हैं विक्रीकर उत्पादनकर टटकर और सीमा सुलक अगला प्रस्थ भारत में एक रुपए का नोट किसके द्वारा जारी किया जाता है तो भारत में एक रुपए का नोट जो है यह भारत सरकार द्वारा जारी किया प्रतेक वर्स अंतराश्टी यह 16 दिवस यानि इंटरनेशनल पीस डे किस दिन मनाए जाता है तो इंटरनेशनल पीस डे मनाए जाता है 11 सितंबर को ये अप संय यहाँ पर करेक्ट होगा आने दिवस के बारे में देखते हैं दो अक्टूबर क्या होता है मादमा गांदी मन तो 9 सेना दिवस ये 4 दिसम्बर को मनाते हैं और 1 दिसम्बर इसमें छूटा हुआ है एक दिसम्बर को क्या मनाते हैं राष्टी एट्स दिवस मनाते हैं नागरिक सुरच्छा दिवस 6 दिसम्बर को राष्टी भोगता दिवस 24 दिसम्बर को अंतराष्टी मानवादिकार दोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर को और 20 बालकोस दिवस जो है ये 11 दिसंबर को मनाया जाता है अगला प्रस्न हिट रिफ्रेस ये किसके द्वारा लिखी गई एक पुस्तक है हिट रिफ्रेस पुस्तक जो है ये सत्या नडेला ने लिखी है वहुत ही फेमस बुक है सत्या अर्ली इंडियंस लिखी है टोनी जोसेफ ने दगार्जियंस लिखी है जॉन ग्रिस्म ने तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने 30 प्रस्नों को सौल किया उनकी ब्याक्या देखी फिर इस सीरिज को जल्दी ही कांटिनू करेंगे नमस्कार धन्यवाद साथियों अगर आप एक गंभीर अभ्यरती हैं तो आप हमारे इस क्रैस कोर्स प्रोग्राम से जुड़ सकते हैं जिसमें कुल 11 फुल टेस्ट आपको प्रवाइट करा जाते हैं और करेंट अफेर्स के 9 टेस्ट इस तरह से आपको कुल 20 टेस्ट दिये जाते हैं जिसकी PDF फाइल आपको मिलत जाती है जिससे आप बिल्कुल परिक्षा कच जैसा महाल महसूस कर सकें तो आपके सामने हमारे क्रैस कोर्स के टेस्ट सीरीच की एक डेमो PDF की फाइल आपके सामने खुली है इसी तरह से आपको जो है सारी PDF जो मैंने आपको बताया दी जाती है सभी प्रस्न उनके जो है बा उस topic को clear करने के लिए आवश्यक है वो जो है ब्याक्षा में लिख दी जाती है जो आप देख सकते हैं इसी प्रकार जो है आपको सभी test जो आप देंगे online उसकी PDF दी जाएगी तो आप यह कह सकते हैं कि आपको जो है question answer के format में पूरा का पूरा नोर्स उपलब्द कराया जा है अगर आपको कोई असुविधा है आप उसको नहीं ढूड़ पा रहे हैं तो आप 950-6742546 पर call करके मांग सकते हैं और अगर आप हमाई crash course से जुड़ना चाहें तो आप join आरो लिख कर इसी नंबर पर वार्टसेप से भेज दीजिए आपको crash course से जुड़ने से संबने सम कारी के लिए इससे बहतर बिकल्फ सायद ही कहीं उपलब्ध है अता अपना निरणे सीगर ले और इस crash course प्रोग्राम से जुड़ें